खुशिया नहीं मिलती मांगने से, मन्जिल नहीं मिलती रुख जाने से, भरोसा रखना खुद पर और भगवान पर, सब कुछ देता है वहे वक्त आने पर कई जीत बाकी हैं, कई हार बाकी हैं, अभी तो जिन्दिगी का सार बाकी है, यहां से चले हैं नई मन्जिल के लिए, यह एक पन्ना था, अभी तो किताब बाकी है उदास होने के लिए उम्र पड़ी है, नजर उठाओ, सामने जिन्दगी खड़ी है, अपने हसी को होटों से न जाने देना, क्योंकि आपके मुस्कुराहट के पीछे दुनिया पड़ी है जब कोई हाथ को साथ, दोनों ही छोड़ देता है, तब कुदरत कोई न कोई उंगली पकड़ने वाला भेज देती है इसी का नाम जिन्दगी है, हमेशा मुस्कुराते रहिए अच्छा वक्त उसी का होता है, जो किसी का बुरा नहीं सोचते उठो, जागो और तब तक नहीं रुको, जब तक लक्ष्य न प्राप्त हो जाए कल की कोशिश में हार हुई है तो क्या हुआ, आज जब सुभा दुबारा हुई है, तो कोशिश भी दुबारा ही होगी है इरादा कि पाना है मन्जिल को, ले ले इंतिहान जितने लेने हैं तुझको, दिखा देंगे हम भी क्या चीज हैं हम, आजमा ले जितना आजमाना है तुझको जिन्दिगी में जीत और हार तो हमारी सोच बनाती है, जो मान लेता है वो हार जाता है, जो ठान लेता है वो जीत जाता है शक करने से शक ही बढ़ता है, विश्वास करने से ही विश्वास बढ़ता है, यह आपकी इच्छा है कि आप किस तरफ बढ़ना चाहते हैं मन्जिल मिले न मिले ये तो मुकदर की बात है हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है जिंदिकी जखमों से भरी है वक्त को मरहम बनाना सीख लो हारना तो एक दिन मौत से फिल्हाल जिंदगी जीना सीख लो जब तक इंसान अपने आप से ना हार जाए तब तक उसे कोई नहीं हरा सकता जिंदिगी जो शेश है वो विशेश है एक पेड़ से लाखो माचिस की तिल्नियां बनती है लेकिन एक तिल्नी लाखो पेड़ जला देती है इसी प्रकार एक नकारात्मक विचार या शक आपके हजारों सपनों को जला सकता है झाल जला सकता है